हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं TechnicalHindi Guruji. फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था, जैसा कि मॉर्निंग में एक वीडियो अपलोड किया था, सुप्रीम कोर्ट का एक आदेश आया है और ये आदेश कहीं ना कहीं छात्रों के पक्ष में है और अच्छी खबर छात्रों के लिए है। जो जजमेंट है मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला है कि जो काउंसलिंग होगी ऑल इंडिया कोटा की, वो अब चार राउंड में काउंसलिंग कराई जाएगी। पहले क्या होता था, दो राउंड में ही काउंसलिंग होती थी, लेकिन अब दो राउंड में काउंसलिंग नहीं हुआ करेगी, अब जो है चार राउंड में काउंसलिंग हुआ करेगी। जो कि फ्रेंड्स पहला राउंड हुआ करता था, दूसरा राउंड हुआ करता था, देन उसके बाद आ, अब मोपअप राउंड भी हुआ करेगा। अगर सीट खाली रह जाती हैं तो स्ट्रे वैकेंसी राउंड भी अब होगा। अगर मोपअप राउंड तक सीट कंप्लीट भर जाती हैं तो फिर स्ट्रे वैकेंसी राउंड नहीं कराया जाएगा। मोपअप राउंड तक अगर सीट ऑल इंडिया कोटा की नहीं फुलफिल हो पाई तो फिर स्ट्रे वैकेंसी राउंड यहाँ पर कंडक्ट कराया जाएगा। सो वीडियो में अंत तक बने रहेगा। कुछ रेगुलेशन रेगुलेशन चेंज किए गए हैं वो मैं आपको बताऊंगा। सो क्या रूल्स रेगुलेशंस हैं जो कि सुप्रीम कोर्ट ने इस चीज़ के लिए खुद बोला है। सो that video में अंत तक बने रहेगा और TechnicalHindi Guruji यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें हमारी वीडियो की प्रत्येक इन्फॉर्मेशन के लिए, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। टेलीग्राम का लिंक भी मैंने वीडियो को डिस्क्रिप्शन दे दिया है, टेलीग्राम पर जाकर के आप मुझे ज्वाइन कर लीजिएगा। तो देखिएगा फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, पहला रूल्स यहाँ पर यह है कि सबसे पहला कि ऑल इंडिया कोटा की जो काउंसलिंग होगी वो चार राउंड में करवाई जाएगी। दूसरा फ्रेंड्स यहाँ पर यह है कि all India first round, all India second round, all India mop up round and all India stray vacancy round, ठीक है, चार राउंड में आपकी काउंसलिंग कराई जाएगी। देन उसके बाद यहाँ से देखिएगा क्या अपडेट है, जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो सबसे पहली इन्फॉर्मेशन ये है कि फ्रेंड्स आपका said round will be conduct for the all India quota seat having all India character will are the contributed by seat 15% UG seat and 50% PG seat रहेंगी, ठीक है। तो यहाँ से देखिएगा, आपको मैं बता दूं फ्रेंड्स कि there will be the fresh registration for candidates in all India stray vacancy round में यहाँ पर बोला है कि आप fresh registration stray vacancy round में फ्रेश रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाएंगे, बल्कि fresh registration candidate will be allowed in first round में आप फ्रेश रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे, सेकंड राउंड में आप फ्रेश रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे, मोपअप राउंड में आप फ्रेश रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। कहने का मतलब है कि आप फर्स्ट राउंड, सेकंड राउंड और मोपअप राउंड में रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे, बाकी फ्रेंड्स आप स्ट्रे वैकेंसी राउंड में रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाएंगे, जैसा कि यहाँ पर फ्रेंड्स बोला गया है। आपको अगर रजिस्ट्रेशन, जैसे सपोज अगर कोई बच्चा फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन कर देता है और उसने काउंसलिंग कराई है लेकिन उसको सीट अलॉट नहीं की गई यहाँ पर, तो क्या होगा, जब बच्चा सीट अलॉट नहीं होती है तो ऐसी कंडीशन में आप एलिजिबल हैं सेकंड राउंड के लिए भी, ठीक है। सेकंड राउंड में भी आपको सीट नहीं मिली, मॉपअप राउंड के लिए आप एलिजिबल हैं, मॉपअप राउंड में भी नहीं मिली, स्ट्रे वैकेंसी राउंड में भी एलिजिबल है। लेकिन फ्रेंड्स एक बात यहाँ पर सुनने वाली ये है, अगर आपको first round, second round, mop up round में अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो आप कुछ भी करके आप और स्ट्रे वैकेंसी राउंड में भी पार्टिसिपेट नहीं कर पाओगे, क्योंकि स्ट्रे वैकेंसी राउंड में आप रजिस्ट्रेशन कर नहीं पाओगे। सो that जिन बच्चों को स्ट्रे वैकेंसी राउंड में पार्टिसिपेट करना हो तो मोपअप राउंड तक अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करा ले, ठीक है। ये तो है अपडेट यहाँ का। दूसरा है कि will be an option upgradation and free exit first only in first and all India counselling. जो बच्चे को कोई सीट मिल जाती है तो वो अपग्रेडेशन में जाना चाहता है, सोचता है कि मैं आपको अपग्रेड अपग्रेड कर दूं और मैं सेकंड राउंड में जो सीट मिलेगी फिर मैं उस सीट पर अपग्रेड हो जाऊंगा। तो केवल ये मौका आपको ऑल इंडिया कोटा के फर्स्ट राउंड में ही मिलेगा और फ्री एग्जिट भी आपको फर्स्ट राउंड में ही मिलेगा। फ्री एग्जिट का मतलब ये होता है कि अगर आपको कोई सीट मिल जाती है तो अगर आप उस सीट को छोड़ना चाहते हैं तो उसको छोड़ सकते हैं, लेकिन वो केवल केवल स्टेट राउंड और ऑल इंडिया कोटा में फर्स्ट राउंड में ही होती है। अगर आपको सेकंड राउंड में सीट मिल जाती है तो वो आपकी फ्री एग्जिट नहीं होती है। फिर उसमें आपकी जो सिक्योरिटी अमाउंट्स वगैरह होता है, काउंसलिंग फ़ी, रजिस्ट्रेशन फ़ी वगैरह होती है, वो सब जब्त कर ली जाती है और आप सीट को छोड़ सकते हो। देन दूसरा है there will not be option of upgradation of the mop up round from second round, ठीक है। यहाँ पर भी आपके अपग्रेडेशन के लिए कोई भी चांसेस नहीं है। जिस बच्चे को सेकंड राउंड में सीट मिल जाती है वो चाहता है कि मोपअप राउंड में अपग्रेडेशन कराऊं, तो ये भी बिल्कुल भी अलाउड नहीं है आपको। केवल केवल फर्स्ट राउंड में आप अपग्रेड और फ्री एग्जिट सीट को छोड़ सकते हो बिना किसी चार्ज के, ठीक है। दूसरा है candidates have joined allotted seat in round second, further round counselling will not be allowed, reason will be also eligible take part of the further round any type of counselling, ठीक है। देखिएगा यहाँ पर क्या बोला गया है, candidates who have joined allotted seat the round second round में आप सीट अलॉट आपको हो जाती है। सपोज that second round में आपने पार्टिसिपेट किया और आप सेकंड राउंड में आपको सीट अलॉट यहाँ पर कर दी जाती है, further round counselling will not allowed. उसके बाद अगर आपको सेकंड राउंड में सीट मिलती है, ठीक है, तो आप फर्दर राउंड के लिए अलाउड नहीं किए जाएंगे। जैसा कि फर्दर राउंड भी will be allowed, reason will be also ineligible take part of the further round any type of counselling, किसी भी टाइप की काउंसलिंग में आप पार्टिसिपेट नहीं कर पाओगे। Candidates who have joined allotted seat in round second will be eligible further round counselling subject to forfeiture security fees, ठीक है। अगर आपको सेकंड राउंड में कोई सीट अलॉटमेंट यहाँ पर कर दी जाती है, सेकंड राउंड में आपको कोई सीट अलॉट हो जाती है, तो सीट अलॉट होने के बाद कैंडिडेट्स उसको ज्वाइन नहीं करता है, सीट पर एडमिशन नहीं लेता है कॉलेज मिलने के बाद, तो वो फर्दर राउंड के लिए एलिजिबल होगा। लेकिन इसके पीछे कुछ रीजन है कि deposit and free registration in mop up round, ठीक है, तो आप जो आपकी सिक्योरिटी मनी है वो आपकी जब्त कर ली जाएगी, ठीक है, आपको वो वापस नहीं की जाएगी, जो सिक्योरिटी मनी आपसे ली जाएगी। देन उसके बाद आप मोपअप राउंड में, केवल केवल मोपअप राउंड में ध्यान रखना, आप फ्रेश रजिस्ट्रेशन कर पाओगे। मैंने पहले ही आपको बोल दिया कि स्ट्रे वैकेंसी राउंड में आप रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाओगे, जैसा कि यहाँ पर साफ साफ बोला गया है, ठीक है। तो आप मोपअप राउंड में न्यू रजिस्ट्रेशन करके पार्टिसिपेट कर सकते हो। अगर आपको सेकंड राउंड में सीट मिलती है तो उसको छोड़ रहे हो तो, लेकिन आपकी जो सिक्योरिटी मनी है उसको जब्त कर लिया जाएगा, ठीक है।
दूसरा है कि previous with regard the security deposit option free exit eligibility और for participation will be the per gazette notification, ठीक है। और ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी जो कि फ्रेंड्स कुछ चेंजेस यहाँ पर किए गए हैं, जैसा कि this court be informed modified scheme shall be the implemented current year 2021-22 admission to NEET UG and PG। ये जो रूल्स हैं वो दोनों काउंसलिंग में होगी, NEET-UG और पीजी दोनों में आपके ये आ, लागू होंगे। सो डेट बस यही बताना चाह रहा था, कुछ जो इम्प्लीमेंटेशन इसमें किए हैं सुप्रीम कोर्ट ने, कुछ मॉडिफाई किया है स्कीम में, वो फ्रेंड्स ये सभी NEET-UG पीजी 2021 से लागू होंगे और आगामी आने वाले वर्षों में भी लागू होते रहेंगे। बाकी सभी इन्फॉर्मेशन मैं आपको प्रोवाइड कराता रहूँगा, चैनल पर आप बने रहेगा। TechnicalHindi Guruji यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। I guess कि पूरा जो भी मैंने बताना चाह रहा था आपको समझ आ चुका होगा। अगर इसके अलावा आपको कोई क्वेरी वगैरह हो या कुछ आप पूछना चाहते हो, कुछ भूल गए हो, तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं या मेरे टेलीग्राम पर आप मुझसे पूछ सकते हैं या फिर आप मेरे नीचे कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हैं, ठीक है। देखिएगा, मैं ये बता दूं आपको कि ये तो मैं पहले ही चाह रहा था कि कुछ ऐसा हो जिससे Students के फेवर में जाए, तो हालांकि ऐसा हो गया लेकिन Students के फेवर में है। बाकी जो भी इंफॉर्मेशन रहती है, ठीक है, क्योंकि कभी कभी होता था, अभी जो सेकंड राउंड जिस तरह से ही होगा, फोर राउंड कराए जाएंगे। पहले क्या होता था, ऑल इंडिया कोटा 15% में केवल दो राउंड होते थे, ठीक है, लेकिन दो राउंड में क्या होता था, किसी बच्चे को सीट नहीं मिल पाती थी। कुछ स्टेट ऐसे हैं जैसे यूपी हो गया, ठीक है, बिहार हो गया, ठीक है, उसके बाद आप कह सकते हैं एक महाराष्ट्र स्टेट है, उसके बाद एक राजस्थान स्टेट है, ठीक है, हरियाणा स्टेट है। तो ये कुछ चार पांच चुनिंदा स्टेट हैं जिसमें कट ऑफ हाई की वजह से बच्चे नहीं पार्टिसिपेट कर पाते थे, तो उनको स्टेट वैकेंसी राउंड में जो सीट्स बचती थी बचती थी सीट जो बच जाती थी, वैकेंट रह जाती थी ऑल इंडिया कोटा से, वो आपकी इसमें स्टेट काउंसलिंग में भेज दी जाती थी, तो बच्चों को कहीं ना कहीं उसमें बहुत ज़्यादा नुकसान होता था। अब फ्रेंड्स एक फ़ायदा यहाँ पर और भी है आप लोगों के लिए, अगर आपको ऑल इंडिया कोटा 15% पर जब आप सीट यहाँ पर काउंसलिंग कराते हैं, आप <clears throat> यूपी से बिलोंग करते हैं, आपको लगता है कि हम भाई उत्तराखंड, मुंबई, मतलब ऑल ओवर इंडिया कहीं पर भी आपको लगता है कि इस स्टेट में ये कॉलेज मुझको बहुत अच्छा लग रहा है, मैं इस कॉलेज में पार्टिसिपेट करना चाहता हूँ, एडमिशन लेना चाहता हूँ, और आपके इतने मार्क्स हैं, आपको लगता है कि हाँ मुझे इतने मार्क्स हैं, मुझे इस कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा, तो ऑल इंडिया के स्तर पर आप काउंसलिंग कराकर उस कॉलेज में जा सकते हो और आपको ये मौका है, और तो कहीं ना कहीं छात्रों के लिए भी बहुत अच्छा बेनिफिट रहेगा, ठीक है। जब आदमी बच्चा सेकेंड राउंड तक काउंसलिंग कराता था तो वहाँ पर छात्र को एडमिशन मिलने में दिक्कत होती थी, बिकॉज कारण ये था कि सेकेंड राउंड तक काउंसलिंग होती थी, उसके बाद सीट जो बचती थी वो स्टेट को फॉरवर्ड कर दी जाती थी और स्टेट कोट स्टेट से ही बोला जाता था कि आप अपने स्टेट कोटा की काउंसलिंग को करा करके इन जितनी भी सीट वैकेंट है उन सीट को फुलफिल कर दीजिएगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं छात्रों के लिए अच्छी खबर है और मैं बस यही चाहता था कि ऐसा कुछ हो जिससे छात्रों के लिए बेनिफिट हो। बाकी काउंसलिंग कब से स्टार्ट होगी ऐसा कोई इन्फॉर्मेशन अभी नहीं आया है। काउंसलिंग आप ये मान के चलें कि जनवरी में आपकी काउंसलिंग स्टार्ट की जाएगी, इससे पहले काउंसलिंग स्टार्ट होने का कोई भी चांसेस नहीं है। जैसे कोई इन्फॉर्मेशन अपडेट आएगा मैं आपको तुरंत TechnicalHindi Guruji यूट्यूब चैनल पर आपको वीडियो मिलेगी। चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन प्रेस करना, वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा अपनी वीडियो में वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा।